हेलो तो प्यारे बच्चों नमस्कार, एक बार फिर से TNI के मंच पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो पिछली जो वीडियो हुई थी उसमें हम आदिकाल कर रहे थे और आदिकाल में हम जैन साहित्य कर रहे थे। जैन साहित्य के जो पहले कवि हैं स्वयंभू, उन पर हम चर्चा कर चुके थे। अब इस कड़ी को आगे बढ़ाएंगे, अर्थात आज की वीडियो में हम स्वयंभू से आगे जो भी जैन कवि हैं, चाहे पुष्यदंत हैं चाहे देवसेन हैं, इन पर बारी बारी चर्चा करेंगे। तो भी इस जैन साहित्य को पक्का करने के लिए, क्योंकि यहाँ से पेपर में पूछा जाता है, इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। अगर आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आती तो कमेंट बॉक्स में डाल के आप अपना सजेशन, अपना कमेंट मेरे तक पहुंचा सकते हैं। डेफिनेट मैं उनका समाधान करने की कोशिश करूंगा। तो भी शुरुआत करते हैं जैन साहित्य के दूसरे कवि, क्योंकि पेपर में पूछा जाता है यहाँ से, और कवि का नाम है पुष्यदंत। भाई पुष्यदंत कह लो या पुष्पदंत कह सकते हैं हम। देखिए पूछा जाता है कि भी पुष्पदंत का सबसे पहला यही क्वेश्चन आता है। थोड़ी सी इसको वीडियो, ये जो पीडीएफ इसका साइज थोड़ा छोटा कर लेते हैं, ज़्यादा बड़ा है भाई थोड़ा, हाँ ये ठीक है। तो पहला भी क्वेश्चन ये आता है कि जो पुष्यदंत है, एक तो इसको पुष्यदंत भी बोलते हैं और कई जगह इसको पुष्पदंत भी बोलते हैं। तो ये ना माने कि भी पुष्यदंत और पुष्पदंत अलग अलग है। तो इसका क्वेश्चन ये आता है कि पुष्पदंत का कौन सा समय था या कौन सी शताब्दी के रहे। तो भी पुष्पदंत जो है दसवीं शताब्दी के कवि हैं। अब अपभ्रंश के कवि हैं। अपभ्रंश भाषा के क्यों हैं? क्योंकि भाई ये जैन कवि हैं, तो जैन कवियों की भाषा अपभ्रंश रही है। तो पुष्पदंत दसवीं शताब्दी के अपभ्रंश जैन कवि आते हैं। तीन प्रश्न बन गए। पुष्पदंत का समय कौन सा है? दसवीं शताब्दी। पुष्पदंत की भाषा कौन सी है? अपभ्रंश। पुष्पदंत आदिकाल के किस साहित्य के कह सकते हो या किस शाखा के कह सकते हो के कवि हैं? तो भी जैन के। अब बात आती है आगे, पुष्पदंत को अपभ्रंश का वेद व्यास कहा जाता है। जिस तरह से स्वयंभू को अपभ्रंश का वाल्मीकि कहा जाता है, तो पुष्पदंत को अपभ्रंश का वेद व्यास कहा जाता है, क्योंकि इनकी एक रचना है वो महापुराण, उसमें महाभारत के पात्र जैन जैन धर्म के जो तीर्थंकर हैं उनके साथ साथ महाभारत में जो कौरव पांडव हैं उन पर भी चर्चा की गई है। तो वो ग्रंथ उसमें महाभारत से तथ्य लिए गए हैं और महाभारत से तथ्य लिए जाने के कारण पुष्पदंत को क्या कहा जाता है? वेद व्यास कहा जाता है। अपभ्रंश का क्यों कहा जाता है? क्योंकि महाभारत के रचनाकार वेद व्यास जी थे। अगर बात आती है कि भाई एक भयानी जो आलोचक है हमारे भयानी, जिन्होंने स्वयंभू को अपभ्रंश का कालिदास कहा था, तो वो इसको अपभ्रंश का अगर बात आती है कि भयानी आलोचक या भयानी महोदय पुष्पदंत को अपभ्रंश का क्या मानते हैं, तो भी ध्यान रहे भयानी इसको वेदव्यास नहीं मानते, भयानी पुष्पदंत को अपभ्रंश का भवभूति मानते हैं। इस चीज़ का ध्यान रखना है, ये कई बार पेपर में पूछ लिया जाता है। अब बात आती है एक और इम्पोर्टेंट इसका पॉइंट है, और सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है, ये दो ही तीन ऐसी बातें हैं जो हिंदी साहित्य के इतिहास में घटित हुई हैं। ये है भाई पुष्पदंत पर आरंभ में शैव मत अनुयायी थे। शैव होता है जो भगवान शिव की भक्ति करता है, शिव की भक्ति करने वाला शैव कहलाता है, और भाई विष्णु की भक्ति करने वाला वैष्णव कहलाता है। तो जिस तरह से हमारे जो आलावर हैं, वो आलावर क्या करते थे, विष्णु भगवान की भक्ति करते थे, वो वैष्णव थे, लेकिन आलावर उनका तमिल नाम है, अर्थात वैष्णव को तमिल में आलावर कहते हैं। तो पुष्पदंत पहले शिव की भक्ति करते थे, अर्थात ये शैव थे, बाद में ये जैन पथ में आए और जैन पथ को स्वीकार किया। अब यूं आ जाता है कि कौन सा जैन रचनाकार ऐसा है जो पहले शैव था और बाद में जैनी बना, तो भी पुष्पदंत आ जाता है। ऐसा ही क्वेश्चन एक और आता है, अगर हम निर्गुण भक्ति काल में अगर हम निर्गुण काव्य पर चलते हैं तो सबसे पहली बारी नामदेव की आती है। तो नामदेव से आ जाता है कि भी कौन सा संत ऐसा था जो पहले सगुण था, तो नामदेव पहले सगुण भक्ति करते थे, उसके बाद नामदेव ज्ञानदेव के संपर्क में आए भी। नामदेव किसके संपर्क में आए? ज्ञानदेव के संपर्क में आने के बाद नामदेव निर्गुण भगत बने हुए। उससे पहले उनके जो सगुण भक्ति के अगर गुरु पूछते हैं नामदेव के तो विसोबा खेचर हैं, अगर निर्गुण भक्ति के नामदेव के गुरु पूछते हैं तो ज्ञानदेव हैं। एक तो पुष्पदंत हैं जो शैव से जैन बने हैं। अब अगली जो बारी हो नामदेव की है, वो सगुण भगत भगति करते थे, उसके बाद निर्गुण बने। एक और बारी आती है, वो आती है जो कृष्ण कवि हैं, उन कृष्ण कवियों में अष्ट छाप के आठ कवि हुए हैं। आठ, आठ कवियों में सबसे जो, जो सबसे कहते ना कनिष्ठ हैं, जो सबसे जूनियर हैं, वो है नंददास जी। तो नंददास जी क्या थे भी, नंददास पहले राम की भक्ति करते थे। किसकी भक्ति करते थे? राम की भक्ति करते थे। बाद में नंददास जी कृष्ण भक्त हुए थे। अष्टछाप के अंतिम कवि, सबसे ज़्यादा शास्त्रीय कवि अगर माना जाता है तो वही है। अष्टछाप के अंतिम कवि, कवि सबसे ज़्यादा शास्त्रीय कवि नंददास जी हैं। तो नंददास पहले राम भक्ति करते थे, बाद में कृष्ण भक्त हुए। ये तीन चार ऐसे हो जाते हैं जो पूछे जाते पेपर में। तो भी अब वापिस आते हैं पुष्पदंत पे। तो पुष्प-, पुष्पदंत पहले शैव थे, बाद में ये इन्होंने जैन धर्म अपना लिया, अर्थात ये जैनी आचार्य बन गए।
इसके बाद अब शिव सिंह सेंगर, शिव सिंह सेंगर आईएमपी लगाइएगा इस पॉइंट के आगे। आईएमपी क्यों लगाएंगे इस पॉइंट के आगे? आईएमपी इसलिए लगाएंगे क्योंकि पेपर में पूछा जाता है कि पुष्पदंत को हिंदी का पहला कवि कौन मानता है। पुष्पदंत को या पुष्यदंत को हिंदी का पहला कवि कौन मानता है? तो भी शिव सिंह सेंगर हिंदी का जो पहला कवि है वो पुष्पदंत को मानते हैं। मैंने ट्रिक के साथ पहले वाली वीडियो में बताया था कि शिव को पुष्प अर्पित कर दो, ये ट्रिक बन जाएगी। अर्थात शिव सिंह सेंगर जिन्होंने हिंदी साहित्य का हिंदी में पहला इतिहास लिखा, वो पुष्पदंत को हिंदी का पहला कवि मानते हैं। अब ये कवि मानते मानते शिव सिंह सेंगर ने पुष्पदंत के बारे में, उनकी भाषा के बारे में बहुत बढ़िया बात कही है। भाषा की जड़ कहा है, अर्थात हिंदी भाषा की जो जड़ है, हिंदी भाषा की जो शुरुआत है, उस उसके शुरुआती नमूने हमें पुष्पदंत की रचनाओं में देखने को मिलते हैं। ये मानना था शिव सिंह सेंगर का। अब आता है कि किसकी भाषा को भाषा की, भाषा शब्द अपभ्रंश का है, अगर हम हिंदी में इसको लेके चलेंगे तो भाषा बन जाएगा कि भी किस कवि की भाषा को भाषा की जड़ माना जाता है, तो भी पुष्पदंत है। किसने माना? शिव सिंह सेंगर ने माना। तो यहाँ से दो क्वेश्चन इस पॉइंट से बन जाते हैं। अब एक और आचार्य हैं, आचार्य का नाम है डॉक्टर तगाड़े। तो डॉक्टर तगाड़े जो हैं वो पुष्पदंत की भाषा को मराठी की जननी मानते हैं कि जो मराठी जो भाषा है उस मराठी भाषा की जननी शब्द का मतलब होता है माँ। मराठी भाषा को जन्म देने वाली जो भाषा है वो भाषा पुष्पदंत की मानी जाती है अकॉर्डिंग टू तगाड़े भी। देखिएगा तो तगाड़े शब्द है वो आपको पता होगा, ये भाई महाराष्ट्र में है तगाड़े। जैसे आप मूवी देखते होगे, सिंघम मूवी देखिएगा, तगाड़े शब्द का प्रयोग हुआ है। तो तगाड़े अर्थात महाराष्ट्र, ऐसे जोड़ लिया करो कि भी तगाड़े पुष्पदंत की जो भाषा है उसी से मराठी भाषा का जन्म मानते हैं कि मराठी भाषा का जन्म पुष्पदंत की भाषा से हुआ है। अब ये भयानी भाई यहाँ पर आ गया, मैं पहले बता चुका हूँ, भयानी ने पुष्पदंत को अपभ्रंश का भवभूति माना है, अपभ्रंश का भवभूति माना है। और सारे विद्वान पुष्पदंत को अपभ्रंश का वेद व्यास कहते हैं। एकमात्र आलोचक हैं या विद्वान हैं भयानी जी, वो पुष्पदंत को अपभ्रंश का भवभूति कहते हैं। इसके बाद बात आती है कि पुष्पदंत की जो उपाधियां थी, देखिएगा पुष्पदंत इतना महान विद्वान था, इन्होंने अपने आप को खुद ही उपाधियां दे ली। जैसे अगर हम इतिहास उठा के देखते हैं तो राजा अपने आप को राजा धीराज, विक्रमादित्य, इनकी उपाधियां दे देता था। इसी तरह से पुष्पदंत ने अपने आप को खुद उपाधियां दी। तो ये उपाधियां हैं भाई, स्वयं को पुष्पदंत ने जो उपाधियां दी, एक तो अभिमान मेरू, अभिमान मेरू वैसे अभिमान मेरु की अगर बात की जाती है तो किसको कहा जाता है जी बताइएगा? तो मेरुतुंग को कहा जाता है, वो भी आदिकाल के ही कवि है मेरुतुंग को। लेकिन अभिमान मेरु स्वयंभू ने अपने आप को माना है। इसके बाद इन्होंने अपने आप को काव्य रत्नाकर की उपाधि दी। रत्नाकर शब्द का मतलब होता है समुद्र, कि काव्य का समुद्र। तो अपने आप को इन्होंने तीन उपाधियां दी, एक तो अभिमान मेरु है भाई, दूसरी उपाधि है काव्य रत्नाकर, तीसरी उपाधि है कवि कुल तिलक। कवि कुल, कुल का मतलब है खानदान, तो कवि का जो वंश है उसका तिलक है। तिलक आप भी समझ गए, तिलक मस्तक पर लगाया जाता है जो हमेशा सबको दिखता है और सुशोभित होता है, कि कवि कुल तिलक और काव्य रत्नाकर। उसके बाद पहली जो इनकी उपाधि है जो इन्होंने खुद दी, अभिमान मेरू भाई। ये तीन उपाधियां इन्होंने अपने आप को दी भाई। इसके बाद आती है पुष्पदंत की प्रमुख रचनाएं। यहाँ से पेपर में पूछ लिया जाता है कि जो पुष्पदंत है उसकी प्रमुख रचनाएं कौन-कौन सी हैं। तो भी सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट रचना है वो महापुराण है। ये जो महापुराण रचना है इसमें तिरसठ महापुरुषों का वर्णन है, जिसमें चौबीस तो तीर्थंकर जैन धर्म के हैं। जैन धर्म के पहले तीर्थंकर अर्थात जिसने जैन धर्म की स्थापना की, जिसके का भी क्वेश्चन बनता है, ऋषभ देव हैं। उसके बाद चौबीसवें तीर्थंकर अर्थित अर्थात जो अंतिम तीर्थंकर हैं, चौबीस ही तीर्थंकर हुए हैं जैन धर्म में, वो भी महावीर स्वामी हैं। तो चौबीस तो इन जैन धर्म के तीर्थंकरों का है। उसके बाद इन्होंने क्या किया है, महाभारत में जो कौरव पांडव हैं उनका वर्णन कर रखा है, और जो महान पुरुष हुए हैं हिंदुस्तान के इतिहास में उनका कुल मिलाकर जो महापुराण है इसमें तिरसठ महापुरुषों का वर्णन है। इस रचना का जो दूसरा नाम है लिखा हुआ है तिरसठ महापुराणम गुणालंकार, कि तिरसठ महापुराणों, तिरसठ महापुरुषों में जो गुण थे उनका हम गुणगान करते हैं, वो अलंकार अर्थात उनकी महिमा का, उनके सौंदर्य का व्याख्यान किया गया है इस महापुराण में। कई बार पूछा जाता है महापुराण के रचनाकार कौन है, तो भी पुष्पदंत हो जाएगा। इसके बाद अगली जो रचना इनकी वो आरण्य कुमार है, एक जस हर चरियु है, ये इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है जितनी महापुराण है। इसके बाद भी जैन जो साहित्य है उसके अगले कवि हैं, आईएमपी डाल लीजिएगा, दो ही तीन पॉइंट पूछे जाते हैं इससे। नाम है देवसेन। तो देवसेन जैन धर्म के अगले अर्थात वैसे तो कई विद्वान इसको पहला कवि भी मानते हैं, लेकिन कालक्रम अनुसार ये तीसरे कवि हैं जैन साहित्य के। आदिकालीन जैन साहित्य के कवियों में देवसेन का नाम मुख्य रूप से लिया जाता है। इन्होंने श्रावकाचार नामक रचना रची हुई, ये भी जैन धर्म पर आधारित है, आधारित है, क्योंकि जैन धर्म में जो तीर्थंकर है उनके लिए श्रावक शब्द का भी प्रयोग किया जाता है, श्रावक। तो सर्वा श्रावकाचार जो ग्रंथ लिखा इसका पूछ लेते हैं सन, तो भी ये नौ सौ तैंतीस में लिखा था इन्होंने। इन्होंने जो देवसेन ने जो ग्रंथ लिखा श्रावकाचार, इसका अगर आपसे रचना काल पूछ लेते हैं तो 933 ये कई बार पूछा जाता है, क्योंकि ज़्यादातर जो विद्वान हैं इसको हिंदी का पहला कवि भी मानते हैं। इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। देवसेन एक उच्च कोटि के कवि एवं चिंतक थे, अर्थात गहरा चिंतन मनन करते थे किसी वाद के ऊपर, किसी तथ्य के ऊपर। इनकी रचना श्रावकाचार को डॉक्टर नगेंद्र ने हिंदी की प्रथम रचना मान्या भी, डॉक्टर नगेंद्र ने हिंदी की प्रथम रचना मान्या है। तो अब अगर क्वेश्चन आ जाता है कि भी कौन विद्वान देवसेन को हिंदी का पहला कवि मानता है, तो भी डॉक्टर नगेंद्र का स्थान उनमें सबसे पहले आ जाएगा, क्योंकि इनकी जो रचना है इस रचना को हिंदी की पहली रचना डॉक्टर नगेंद्र ने घोषित किया है। श्रावकाचार में 250 दोहे हैं भाई, इस चीज का ध्यान रखना है। इसमें क्या है, 250 दोहे हैं। अब वो पूछ लेगा कि जो श्रावकाचार है उसमें किस दोहे का, किस छंद का प्रयोग किया गया है, तो हमें इस चीज का ध्यान रखना है। ये दो छंद में रची हुई है। अब देखिएगा श्रावक अर्थात इस जैन धर्म का दूसरा नाम है सरावक, तो सरावक धर्म का प्रतिपादन करती है, इसलिए श्रावकाचार की सरावक जो धर्म है उसका आचरण कैसा था उसके बारे में रचना बताती है। देवसेन ने अपने ग्रंथ में जैन धर्म के संघों की उत्पत्ति लिखी कि जैन धर्म के जो संघ बने हैं, अलग-अलग संघ थे, उन संघ की उत्पत्ति के बारे में देवसेन ने अपने इस ग्रंथ में चर्चा की है। आगे बात करते हैं भी धनपाल। धनपाल बहुत ही अच्छा और बेहतरीन, क्योंकि देखिएगा इसको मैं ट्रिक के साथ बताऊंगा भाई, ट्रिक के साथ बताने की कोशिश करूंगा। जो अगले हैं धनपाल, वैसे तो धनपाल बहुत बड़े विद्वान थे, अगर हम बात करते हैं तो अनेक ऐतिहासिक जो ग्रंथ हैं उनमें धनपाल का वर्णन मिलता है। अब अगर धनपाल का पूछ लिया जाता है समय, तो सबसे पहले भी धनपाल दसवीं शताब्दी के रचनाकार हैं और ये जैन कवि हैं। अब धनपाल की जो रचना है वो भविष्यत कहा है, देखिएगा यहाँ पर लिखेंगे हम धनपाल। मैंने बोल रखा है वीडियो में, शुरू में मैंने बोल दिया था, बीच में जहाँ पर ट्रिक की जरूरत होगी मैं डेफिनेट ट्रिक का प्रयोग करूंगा। जहाँ ट्रिक नहीं लगती वहाँ ज़बरदस्ती ट्रिक नहीं करेंगे हम, क्योंकि ट्रिक हर एक चीज़ का समाधान नहीं है। आप अपना बेस क्लियर कीजिए, ट्रिक अपने आप बनती चली जाएंगी। धनपाल, अब इस धनपाल के आगे अगर हम यहाँ भविष्य लिख देते हैं, अगर धनपाल के आगे यहाँ हम भविष्य लिख देते हैं या भविष्यत लिख देते हैं, और कहा का मतलब होता है, कहा शब्द अपभ्रंश का है, कहा का मतलब होता है कथा, तो भविष्यत की कथा। तो देखिएगा कहते हैं कि तेरे भविष्य में, यहाँ से उठाइएगा भविष्य, कि भी तेरे भविष्य में धन है, अर्थात तेरे भविष्य में, भविष्य में तुझे धन की प्राप्ति होगी। अब अगर आपसे पेपर में पूछा जाता है कि धनपाल की रचना का क्या नाम है, तो भविष्यत कहा। अगर पूछा जाता है भविष्यत कहा की रचनाकार कौन है, तो भी धनपाल, क्योंकि भविष्य में तुझे धन की प्राप्ति होगी। इस तरह से हम ट्रिक के साथ कर लेंगे।
अब बात आती है कि ये जो भविष्यत कहा है इसका विषय क्या है। ये पूछते हैं कि भी इसका विषय क्या है, तो भी जो भविष्यत कहा है इसके, इसका जो विषय है काफ़ी बड़ा ही मज़ेदार है ये। अगर इसकी पूछे सबसे पहले कि भी इसका विषय क्या है तो देखिएगा आईएमपी डाल लो, ये इसका विषय है, ज़्यादातर पूछा जाता है। इस कथा के माध्यम से कवि ने बहुविवाह के दुष्परिणामों का वर्णन किया है कि भविष्य में अगर तुम ये बहुपत्नीवाद में, क्योंकि उस समय जब ये रचनाएं रची जा रही थी अपने यहाँ पर केवल और केवल पुरुषों को एक से अधिक विवाह करने की अनुमति थी, नारियों को नहीं थी। पुनर्विवाह या विधवा विवाह जो कानून है वो लॉर्ड डलहौजी लेकर आए थे भारत में, उसके बाद जो है विधवाओं को दोबारा विवाह करने की अनुमति प्राप्त थी, सती प्रथा थी यहाँ पर, आपको पता होगा। तो भी बहुविवाह अर्थात एक से अधिक अगर आप विवाह करते हैं तो इसके भविष्य में, कहना कि भविष्य का इसके दुष्परिणाम मिलेंगे, इसके रिजल्ट भयंकर होंगे। और इसके साथ साथ क्या बताया है कि एक साध्वी अर्थात एक जो पतिवर्ती, पतिव्रता नारी है उसमें और एक जो कुलटा है उसमें क्या फर्क है। देखिएगा इसके साथ साथ जो साध्वी होती है अपने पति को सब कुछ मानती है उसमें, और एक जो कुटिल अर्थात जो कुटला कुलटा होती है उस स्त्री का अंतर प्रकट करने की कोशिश की है। अब बात आती है कि ये जो भविष्यत का है इसका संपादन किसने किया। ये कई बार आ जाता है कि जो भविष्यत का है ये रचना है देवसेन की, लेकिन इसको संपादन करने का काम, इसको संपादित किसने किया, तो डॉक्टर याकोबी ने भी इसका संपादन किया है। तो बिल्कुल आराम से इसको हम याद करेंगे। देखिएगा अगर पूछा जाता है कि भी धनपाल की रचना क्या है कि भविष्य में धन मिलेगा, भविष्यत कहा। इस भविष्यत कहा रचना का विषय क्या है, एक तो वही जो बहुपत्नीवाद है या बहु विवाह है, इसके दुष्परिणामों पर जिक्र प्रकाश डाला गया कि भविष्य में इसके दुष्परिणाम होंगे। और एक जो कुलटा नारी है और एक जो साध्वी नारी है, उन दोनों नारियों में क्या अंतर है, ये इसके मुख्य विषय है। अब बात आती है कि जो भविष्यत का है इसके संपादक कौन है, तो याकोबी करना है आपको। बिल्कुल तीन से चार पॉइंट, लेकिन पेपर के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। अब आ जाते हैं भाई ये इस पॉइंट के आगे आप बिल्कुल आईएमपी लिख लीजिएगा। आईएमपी का मतलब इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये पेपर में पूरे पूरे चांसेस हैं इसका विषय आता है। रीजन कई है इससे आने के, इससे आने के रीजन कई हैं भाई। नाम है हेमचंद्र। पहली बात तो ये पूछते हैं कि हेमचंद्र जो है वो किस साहित्य से संबंध रखता है, तो हेम, हेमचंद्र जो है वो भी जैन कवि था। पहली बात तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। दूसरी बात हेमचंद्र का समय, तो हेमचंद्र का जो समय है वो समय अर्थात रचना काल वो है भाई बारहवीं शताब्दी। अब यहाँ आपको सर इसका जन्म तो एक हज़ार अट्ठासी में हुआ, वे एक हज़ार अट्ठासी में जन्म हुआ, लेकिन ये इसका रचना काल समय बारहवीं शताब्दी है। वो बारहवीं शताब्दी क्यों है? क्योंकि ग्यारह सौ 1101 से जो शताब्दी शुरू हुई है वो शताब्दी बारहवीं है। अब 1088 में ये पैदा हुए भाई, उसके बाद 12 साल के थे तो वहीं से बारहवीं शताब्दी शुरू हो गई, इसलिए हेमचंद्र का जो समय है वो बारहवीं शताब्दी माना जाता है। अब अगला ये आता है कि भी ये अपने समय के सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध जैन कवि हुए हैं। प्रसिद्ध जैन कवि क्यों हुए हैं ये? क्योंकि ये कुमारपाल जो राजा था उसके आश्रय में रहते थे। तो हेमचंद्र ने क्या किया था अभी प्रसिद्ध होने का क्या रीजन है इनका, ये प्रसिद्ध क्यों हुए थे? इन्होंने ग्रंथ लिखा था और वो ग्रंथ था व्याकरण संबंधी। इससे पहले देखिएगा इनका जो ग्रंथ है, इससे पहले एक ग्रंथ है, उस ग्रंथ का नाम है अष्टाध्यायी। अष्टाध्यायी जो ग्रंथ का नाम है, अष्टाध्यायी ग्रंथ है, ये व्याकरण का पहला ग्रंथ माना जाता है। व्याकरण का ये प्रथम ग्रंथ माना जाता है और इस प्रथम ग्रंथ के रचनाकार हैं पाणिनि। लेकिन अगर इसकी भाषा पूछी जाती है तो अष्टाध्यायी संस्कृत का है। तो संस्कृत के बाद अपभ्रंश में, अपभ्रंश का भी मेल है, हेमचंद्र का जो शब्दानुशासन है उसमें अपभ्रंश भाषा का भी मेल है, प्राकृत भी है और संस्कृत, तीनों भाषाओं का मेल है इसके ग्रंथ में। तो जो इनका शब्दानुशासन है वो व्याकरण संबंधी ग्रंथ है। हल्की फुल्की चर्चा छंद पर भी की गई, नहीं तो पूरा का पूरा जो ग्रंथ है वो व्याकरण से संबंधित है, इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि यहाँ से अपभ्रंश भाषा से जो हमारे सर्वनाम हैं, जो हिंदी में जो सर्वनाम आए हैं, हिंदी में सर्वनाम आए हैं, वो अपभ्रंश भाषा से ही आए हैं। इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है क्योंकि संस्कृत के जो सर्वनाम हैं वो हिंदी में प्रयोग नहीं होते। तो अपभ्रंश को मुख्य जैन कवि क्यों माना जाता है? क्योंकि इन्होंने व्याकरण संबंधी ग्रंथ लिखा था, उसके बाद हिंदी में भी व्याकरण के ग्रंथ लिखे गए हैं। एक बार इस पर चर्चा करते हैं भी अपभ्रंश के मुख्य मुख्य पॉइंट हैं इसके हेमचंद्र के। तो भी अपभ्रंश का कवि है तो पहला पॉइंट क्या कह रहा है, हेमचंद्र भाई एक हजार अट्ठासी ईस्वी में पैदा हुए तो इनका समय बारहवीं शताब्दी है। हेमचंद्र गुजरात के राजा, भी अब आ जाएगा कि हेमचंद्र किसके आश्रय में रहते थे, तो गुजरात के राजा सोलंकी सिद्धराज, सोलंकी गोत्र है और सिद्धराज राजा हुए हैं, उनमें जयसिंह था, उसका भतीजा कुमारपाल था, इसके आश्रय में रहते थे। इनडायरेक्टली क्वेश्चन यही पूछेगा कि भी हेमचंद्र जो है वो किसके आश्रय में रहते थे, तो हमें उत्तर मिलेगा कुमारपाल, क्योंकि इस कुमारपाल के कारण ही इनकी एक रचना आती है और उस रचना का नाम है कुमारपाल। तो हो गया नायक उसका भी, कुमारपाल तो हो गया नायक, तो कुमारपाल नायक हो गया, तो कुमारपाल चरित, कुमारपाल चरित, ये चरित अर्थात कुमारपाल का चरित्र चित्रण। चरित वो जो चारण कवि रह लिखते थे, चारण वो कवि जो राजाओं के आश्रय में रह के उन राजाओं के ऊपर लिखते थे। तो भी कुमारपाल चरित इनकी रचना है। कुमारपाल चरित से आप याद रखना, ये कुमारपाल के आश्रय में रहते थे। अब बात आती है जो इनका सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ है, जो अक्सर पेपर में पूछा जाता है। इस ग्रंथ के आगे भी आप आईएमपी लगा लेना। और ग्रंथ का नाम है सिद्ध हेमचंद्र शब्दा अनुशासन। कि भी सिद्ध हेमचंद्र, सिद्ध क्योंकि ये सिद्ध दरबार में रहते थे सिद्ध राज के, तो सिद्ध यहाँ इसलिए जोड़ दिया। हेमचंद्र इनका नाम है। शब्दानुशासन एक बार लीजिएगा, इसका करते हैं ऑपरेशन। ये शब्दानुशासन क्या है? शब्दानुशासन इनके ग्रंथ का नाम है भी शब्दानुशासन। अगर हम शब्दानुशासन की बात करते हैं तो शब्दानुशासन ऐसे लिखा गया है, शब्द जमा अनुशासन, शब्द जमा अनुशासन। अगर हम इसमें बात करते हैं संधि की, तो बेटा इसमें दीर्घ संधि का प्रयोग किया है, जो पहले ही स्वर संधि है। ए और ए मिलके आ बन रहा है, ए और ए मिलके आ बन रहा है, इसलिए ये बन गया हमारा यहाँ से शब्दानुशासन। तो शब्दानुशासन का मतलब क्या है? शब्द को अनुशासन में रखना। अब ध्यान दीजिएगा, जो व्याकरण का काम है, व्याकरण क्या करता है? व्याकरण भाषा को अनुशासन में रखता, व्याकरण भाषा को अनुशासन में रखता है। कि भी भाषा का क्या होता है कि कोई लिंग का, वचन का अगर गलत प्रयोग करता है तो व्याकरण उसको करने नहीं देता। अनुशासन में कैसे रखता है व्याकरण भाषा को? जैसे उसने बोला कि भी राधा पपीता खाता है, तो व्याकरण कहता नहीं भी राधा जो है वो स्त्रीलिंग है, कर्ता स्त्रीलिंग है तो क्रिया भी स्त्रीलिंग में आएगी, अर्थात राधा पपीता खाती है। क्योंकि क्रिया के अपने लिंग और वचन नहीं होते, क्रिया के लिंग और वचन ध्यान रखना इस चीज का, क्रिया के लिंग और वचन कर्ता के अनुसार बदलते हैं। तो प्रत्येक जब ध्यान दीजिएगा तो व्याकरण का काम क्या है? भाषा को अनुशासन में रखना। व्याकरण का काम है भाषा को अनुशासन में रखना। अब बात करते हैं शब्द अनुशासन। तो भी देखिए, जब शब्द अनुशासन में रहेगा, अर्थात जो कोई भी वाक्य है उस वाक्य का प्रत्येक शब्द अगर अनुशासन में रहेगा तो वो भाषा पूरी की पूरी अपने आप अनुशासन में रहेगी। इसलिए हेमचंद्र का जो ग्रंथ है शब्दानुशासन, अगर उसका विषय पूछ लिया जाता है कि इसका विषय क्या है, तो भी ये व्याकरण संबंधी ग्रंथ है, बिल्कुल भी गलत नहीं करेंगे पेपर में। और फिर भी अगर आपको समझ नहीं आता तो और अच्छे से मैं समझा दूंगा प्यारे बच्चों, उसके लिए आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट डालना पड़ेगा जैसे ही आप ये वीडियो देखकर पूरी करते हैं। और अगर आपको समझ में आ जाता है तो प्यारे बच्चों वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें और अपने मित्र को बोल के चैनल को सब्सक्राइब कराएं। और अगर आपने नहीं किया तो आप भी चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हमें मोटिवेशन मिलेगा। भाई अब आते हैं पॉइंट पर वापस। तो भाई हेमचंद्र के अगर अब आपसे कोई पूछता ग्रंथ का क्या नाम है, शब्दानुशासन, और ये ग्रंथ का विषय क्या है, व्याकरण। अब देखिएगा इसमें जो भाषा है, एक तो संस्कृत भाषा का प्रयोग हुआ है, एक प्राकृत भाषा का प्रयोग हुआ है और एक अपभ्रंश भाषा का प्रयोग हुआ है। इन तीन भाषाओं में ग्रंथ लिखा गया है। इसमें ज़्यादातर जो भाषा का प्रयोग हुआ है वह भाषा अपभ्रंश है, इसलिए इसको अपभ्रंश इसलिए इसको अपभ्रंश का ग्रंथ भी माना जाता है। इस चीज़ का भी हमें ध्यान रखना है। वो पूछ भी लेगा कि भी जो शब्दानुशासन है उसमें किस किस भाषा का प्रयोग हुआ है या किस भाषा का प्रयोग नहीं हुआ। हेमचंद्र को प्राकृत का पाणिनि कहा जाता है। अब प्राकृत का पाणिनि कहा जाता है, देखिएगा पहले हम चर्चा कर चुके हैं पाणिनि महोदय किससे संबंधित है। पाणिनि महोदय ने जो ग्रंथ लिखा था वो ग्रंथ का विषय क्या था, व्याकरण का ग्रंथ था और पहला माना जाता भी संस्कृत का, उससे पहले कोई संस्कृत में व्याकरण संबंधी ग्रंथ नहीं लिखा गया और उस ग्रंथ का नाम था अष्टाध्यायी। अष्टाध्यायी था भी। इसलिए अब बात आती है कि हेमचंद्र को किसका प्राकृत, क्योंकि प्राकृत भाषा का प्रयोग भी इसमें हुआ है, तो हेमचंद्र को प्राकृत का पाणिनि कहा जाता है। पाणिनि क्यों कहा जाता है? क्योंकि इनका शब्दानुशासन जो है उसका विषय व्याकरण संबंधी रहा है। आगे बढ़ते हैं भाई, अगला जो पॉइंट है, अगला पॉइंट देखिएगा क्या कह रहा है, कुमारपाल चरित। कुमारपाल के ये आश्रय में रहे तो कुमारपाल चरित एक प्राकृत काव्य है, अर्थात प्राकृत भाषा है जो अपभ्रंश भाषा से पहले चलती थी। अगर आपको नहीं थोड़ा हा अगर जानकारी नहीं है तो पहले बच्चे सबसे पहले आती थी वैदिक संस्कृत, और वैदिक संस्कृत के बाद जो अगला पड़ाव आया वो आया लौकिक संस्कृत, और लौकिक संस्कृत के बाद जो अगला पड़ाव आया लौकिक संस्कृत, भाई लौकिक संस्कृत के बाद अगला जो पड़ाव आया वो था प्राकृत, और प्राकृत से अगला जो आया वो था अपभ्रंश, और अपभ्रंश से अगला जो आया या तो आप अवहट्ट कह सकते हैं, विद्यापति जी की कीर्तिलता और कीर्ति पताका है, या तो आप अवहट्ट कह सकते हैं, या इसको पुरानी हिंदी भी बोला जाता है। इसके बाद हिंदी आई है, तो इस चीज़ का भी हमें ध्यान रखना है। तो भी देखिएगा प्राकृत जो है अपभ्रंश से पूर्व प्रयोग की जाने वाली भाषा थी। अब देखिएगा ये पॉइंट क्या कह रहा है, पॉइंट ये कह रहा है कुमारपाल चरित एक प्राकृत काव्य है, इसमें अपभ्रंश के पद भी रखे गए हैं, अर्थात इसमें जो पद शामिल करे गए हैं वो प्राकृत के साथ साथ अपभ्रंश के पदों को भी शामिल किया गया है। इसके बाद भी देखिएगा, पहले ही मैंने बता दिया था जिन्होंने इस समय में अपभ्रंश में रचनाएं की हैं तो एक आध जो जैन नहीं है उसको भी जैन साहित्य में रख लिया गया है। उनमें इस महान विद्वान की बारी आती है अब्दुल रहमान। ये जीके का भी क्वेश्चन बनता है, हिंदी का भी क्वेश्चन है। अगर आ जाता आपसे कि पूछ लिया जाता है कि हिंदी के पहले मुस्लिम कवि, पहले मुस्लिम कवि पूछ लिया जाता है, तो आपको ना तो आपको भी ना तो अमीर खुसरो करना है, बिल्कुल ना तो अमीर खुसरो करना है, क्योंकि आपका दिमाग जाएगा सीधा ही आदिकाल पे और आप चले जाएंगे अमीर खुसरो पे। अमीर खुसरो बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि अमीर खुसरो का जो जन्म है वो कब हुआ था, वो 1250, अर्थात ये किस शताब्दी के अमीर खुसरो, ये 13वीं शताब्दी की हो गई। कौन सी शताब्दी के हो गए, 13वीं की। तो भी अमीर खुसरो भी नहीं आएगा। और पहले मुस्लिम कवि आप जो मुल्ला दाऊद को मानते हो, जिनकी रचना चंदायन है, ना मुल्ला दाऊद करना है पहला कवि मुस्लिम कवि, ना जायसी करना है। पहला जो मुस्लिम कवि है वो भाई अब्दुल रहमान है। हिंदी का अगर पहला मुस्लिम कवि पूछा जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट है पॉइंट। TGT PGT की अगर आप तैयारी कर रहे हो तो प्यारे बच्चों बिल्कुल डेप्थ पूछने का उसको है अधिकार, और पूछना भी चाहिए, क्योंकि आप प्रवक्ता बनने जा रहे हैं, प्राध्यापक बनेंगे फिर आप, या फिर आप नेट की तैयारी कर रहे हैं, जेआरएफ की तैयारी कर रहे हैं, तो वो स्टैंडर्ड होना भी चाहिए आपकी उस नॉलेज का। ये नहीं कि भाई वैसे तुक्के से निकल गया, तुक्के से नहीं, तीर से मारिएगा एग्जाम को। तो अगर पहले हिंदी के मुस्लिम कवि आ जाते हैं तो भी हमें करना पड़ेगा अब्दुल रहमान, अमीर खुसरो बिल्कुल नहीं, जायसी बिल्कुल नहीं, मुल्ला दाऊद बिल्कुल नहीं, क्योंकि अब्दुल रहमान का जो समय है वो 12वीं शताब्दी, अर्थात वो 12वीं शताब्दी चाहे पूर्व की हो, पूर्वार्ध हो, चाहे उत्तरार्ध हो, भाई चाहे 1101 से 1150 का जो समय होगा पूर्वार्ध हो जाएगा 12वीं का, और 51 से जो पूरा आपका बार 1199 होगा वो उत्तरार्ध हो जाएगा, लेकिन समय 12वीं है इसका। अब देखिएगा इनका जो प्रसिद्ध ग्रंथ है वो है संदेश रासक। जैसे मैंने बोला था कि भी यहां से निकाल लो अब्दुल्ला, अब दूर से बना लो अब्दुल्ला, और अब्दुल्ला ट्रिक है भाई ये। अब अब्दुल्ला क्या? अब्दुल्ला संदेश लेकर आया है। अब्दुल्ला क्या लेकर आया है? संदेश लेकर आया है। अगर आपसे पूछा जाता है कि भी संदेश रासक किसकी रचना है, तो यहीं से हो जाएगा अब्दुल रहमान। आईएमपी लगा लीजिएगा, ज़्यादातर पूछी जाती है। क्यों पूछी जाती है? क्योंकि पहला ये ऐसा है जो जैन धर्म, जैन धर्म या जैन साहित्य के अंतर्गत गिना जाता है, लेकिन ये धर्मेतर है। धर्मेतर का क्या मतलब है? जैन धर्म का जो कवि है वो नहीं है, अब्दुल रहमान जी मुस्लिम कवि हैं। इसलिए अगर पूछी जाती है कि हिंदी की पहली ऐसी रचना कौन सी है जो हिंदू या जैनियों के अलावा किसी और धर्म के रहने वाले की, तो भी अब्दुल रहमान आ जाएगा, मुस्लिम कवि हैं जिनकी रचना है संदेश रासक। इस तरह से अगर आप करोगे तो भी पेपर में गलती होने के चांसेस मुझे नहीं लगता है। देखिएगा जैसे भी दिया भी गया, यह देसी भाषा में, देसी भाषा बोले तो हिंदी जो भाषा है, हिंदी की कोई उपभाषा हो या कोई भी बोली हो या फिर हिंदी हो, उसको देसी भाषा बोलते हैं। अब्दुल रहमान लिखित संदेश रासक पहला धर्मेतर रास ग्रंथ है, इसलिए रास होने के कारण इसको जैन साहित्य में स्थान मिला भाई। अब अगला जो पॉइंट बनता है, अगला पॉइंट ये बनता है, यह, यह देसी भाषा में किसी मुसलमान द्वारा लिखित प्रथम काव्य ग्रंथ है। हिंदी का मत-, देसी का मतलब यहाँ पर आप हिंदी कर सकते हैं, अर्थात हिंदी में लिखा पहला मुस्लिम रचनाकार द्वारा लिखा गया ये पहला ग्रंथ है। अब आते हैं कि ये विषय क्या है। इसका विषय ये एक खंड काव्य है। ये खंड काव्य है जो विक्रमपुर की वियोगिनी के विरह में लिखा गया है। विक्रो-, विक्रमपुर की रानी थी, उसका नायक उसको छोड़ के चला गया था, उसके विरह में इसका निर्माण अर्थात इसकी रचना की गई है। खंड काव्य क्या होता है देखिएगा भाई, देखिए ये काव्य होते हैं, जैसे एक होता है खंड काव्य और दूसरा होता है प्रबंध काव्य और तीसरे नंबर पे आता है प्रबंध काव्य दूसरे पर, और तीसरे नंबर पर आता है मुक्तक काव्य। ये अगर आपने सुने हो तो मुक्तक काव्य का प्रयोग रीतिकाल में हुआ था। तो देखिए विद्यापति जी की जो सतसई, ओ सॉरी बिहारी की जो सतसई है वो मुक्तक काव्य है भाई। तो देखिएगा खंड काव्य जीवन के किसी एक हिस्से का वर्णन करना खंड काव्य कहलाता, खंड हिस्सा। और बेटे जन्म से लेके मृत्यु तक का किसी का वर्णन किया जाता है तो वो आपका प्रबंध काव्य में आ जाएगा। जन्म से लेके मृत्यु तक का वर्णन प्रबंध काव्य में आ जाएगा। और किसी नायक के ऊपर ना लिख के भाई नदी के ऊपर लिख दिया, प्रकृति के ऊपर लिख दिया, कोई भी विषय हो वो मुक्तक काव्य में आ जाएगा। अब देखिएगा एक और शब्द है, वो है महाकाव्य। तो जो महाकाव्य होते हैं वो महाकाव्य प्रबंध काव्य ही महाकाव्य बनता है। कोई भी आप महाकाव्य उठाइएगा, चाहे रामचरितमानस है, चाहे आपकी पद्मावत है, चाहे भी आपकी कामायनी है, तो जन्म से लेके मृत्यु तक का वर्णन किया जाता है नायक का, तो प्रबंध काव्य ही महाकाव्य बन जाता है। तो ये जो रचना है संदेश, ये संदेश रासक अब्दुल रहमान की, ये खंड काव्य है, अर्थात उस राजा और वियोगनी रानी के जवानी का वर्णन है। जवानी जीवन के एक हिस्से का वर्णन है और वो हिस्सा है जवानी, इसलिए इसको खंड काव्य माना जाता है। बढ़ते हैं भाई आगे। आगे देखिएगा, ये एक और कवि है, जैन कवि है, ये भी आसगु कवि का नाम है। तो देखिए इनकी जो रचना है वो है चंदन बाला। तो चंदन बाला रास, रास लगते ही जैन साहित्य अपने आप कर देना। तो देखिएगा एक तो ये 35 छंदों का एक छोटा सा काव्य है। अब क्वेश्चन ये आता है कि आसगु जो है उसकी रचना का क्या, क्या नाम है। तो देखिएगा यहां लगा लो आप चंदन बाला। चंदन बाला मतलब बाला मतलब होता है लड़की। तो चंदन बाला को आस थी, चंदन बाला को आस थी कि मेरा भी समय अच्छा आएगा। हालांकि आस में वो शब्द 21 वाला जो स है वो आएगा, लेकिन हमें फिलहाल यहाँ ट्रिक बनानी है। चंदन बाला को आस थी कि भी मेरा भी समय अच्छा आ जाएगा। तो आसगु अगर आते हैं कि आसगु की रचना कौन सी है, तो चंदन बाला रास, और इसमें 35 ही छंदों का प्रयोग किया गया है। लघु छोटा सा एक लघु खंड काव्य है। अब देखिएगा ये आपके मेरुतुंग आ गए, जो अभिमान मेरु जिसने अपने आप को उपाधि दी थी, तो उसी से लीजिएगा अभी मेरुतुंग जैन प्रसिद्ध आचार्य हैं। इसके बाद जैन साहित्य से जो प्रश्नोत्तर होंगे इसी वीडियो में उन प्रश्नोत्तरों पर भी हम चर्चा करेंगे। तो लीजिएगा अभी जैन आचार्य मेरुतुंग। तो मेरुतुंग का जो समय है वो 1361 संवत है। अगर हम इसको ईस्वी में बदलेंगे तो 1361 में से घट जाएंगे भी 57। अगर हम इसमें से 57 घटाएंगे तो ये हो जाएगा 1304। तो भी अब बात आती है प्रबंध चिंतामणि इनके ग्रंथ का नाम है। जो मेरुतुंग है उनके ग्रंथ का नाम अगर पूछा जाता है तो भी वो पर, प्रबंध चिंतामणि है। और प्रबंध चिंतामणि का कि भी इसने अपने जीवन का प्रबंध कर लिया था, इसको अपने जीवन की चिंता थी, इसलिए जो मेरू होता है, जो कठोर, जो बिल्कुल ये मान के चलो मेरू होता है, जो अच्छी बुद्धि वाला होता है, मेरुदंड सुना होगा, उसने अपने चिंता की और जीवन का प्रबंध कर लिया। ये अगर आप ट्रिक से करते हैं तो प्रबंध चिंतामणि जो है, अब आती है कि इसकी भाषा क्या है, इसको आप I am P डाल लेना, ज़्यादा बार पूछी जाती है। तो प्रबंध चिंतामणि की जो भाषा है वो संस्कृत है भाई, I am P लगा लो। जैन आचार्य होते हुए भी मेरुतुंग ने अपने ग्रंथ पर प्रबंध चिंतामणि की रचना संस्कृत भाषा में की है। इस तरह से वो इसलिए इनके क्वेश्चन पूछेगा क्योंकि आपका दिमाग जाएगा कि भी ये जैन कवि है। अब जैन कवि हैं तो इनकी भाषा क्या होगी, अपभ्रंश होगी, इसी चीज का वो फायदा उठाएगा। तो भी अब बात आती है, इस ग्रंथ में दुहा विधा और विवाद प्रसंग मिलता है, ये इसका एक हिस्सा है। दुहा विधा विवाद प्रसंग इसमें मिलता है। इस और बाकी बात आती है कहीं कहीं पर अपभ्रंश का एक दो दोहा इसमें मिलता है। अब पूछ लिया जाता आपसे कि भाई ये प्रबंध चिंतामणि है, इसकी भाषा कौन सी है, संस्कृत है। कहीं कहीं पे अपभ्रंश का प्रयोग भी मिलता है। अब बात आती है कि भी ये जो रचना है इसमें पद्य के साथ साथ कितनी बढ़िया है, ये गद्य में, अर्थात यह गद्य की रचना है। अगर गद्य, क्योंकि पहले गद्य बहुत कम लिखा जाता था, जैसे भी गद्य की अगर हम बात करते हैं तो दो सौ बावन वैष्णव की वार्ता, चौरासी वैष्णव की वार्ता सुना होगा आपने गोकुलनाथ जी का, जो विठलनाथ के पुत्र थे, तो उनको जो ब्रज भाषा में है, तो ये भी, भी गद्य की रचना है। अब गद्य की रचना है लेकिन संस्कृत में है, ये थोड़ा हिंदी का इस अपभ्रंश का या हिंदी का योगदान कम है, इसलिए भाई संस्कृत का होने कारण अब हमने जैन साहित्य लगभग कंप्लीट कर लिया है। तो चेक करने के लिए क्या हमारा ठीक है, हमारी कितनी तैयारी है, इसको हम प्रश्नोत्तरी से संबंधित 10-12 प्रश्नों पर चर्चा करेंगे ताकि थोड़ा कॉन्फिडेंस आ जाए कि हमारी तैयारी अच्छी है, अर्थात हमें अच्छे से समझ में आ रहा है। अभी पहला ही क्वेश्चन ये है, कुमारपाल प्रतिबोध किसकी रचना है? तो भी कुमारपाल प्रतिबोध के अगर रचनाकार आते हैं तो सोम परब सूरी हैं। कैसे याद रखेंगे, इसका निकाल लो सोम, सोम का बना लो सोमवार। तो सोमवार को कुंवारे जो है वो व्रत रखते हैं, कुंवारे व्रत रखते हैं। अगर यहाँ होता कुमारपाल चरित और लगा होता, प्रतिबोध की जगह शब्द अगर चरित आ जाता तो ये हो जाती भाई हेमचंद्र की, लेकिन यहाँ है प्रतिबोध। तो देखिएगा सोमवार, प्रत्येक सोमवार को कुंवारे लोग व्रत रखते हैं, अर्थात भाई ज्यादातर वैसे लड़कियां रखती हैं, बेटियां रखती हैं भाई। आगे बढ़ते हैं तो इसका ऑप्शन हो जाएगा बी। अगला जो क्वेश्चन है, अपभ्रंश का भवभूति किसे कहा जाता है? <clears throat> तो बेटे जो अपभ्रंश का वेद व्यास है उसी को अपभ्रंश का भवभूति कहा जाता है। और अपभ्रंश का भवभूति भयानी ने कहा था, भयानी महोदय ने अपभ्रंश का भवभूति किसको कहा था? पुष्पदंत को, क्योंकि भयानी ने अपभ्रंश का कालिदास कहा है स्वयंभू को। तो इसका उत्तर हो जाएगा पुष्पदंत डी। कॉन्फिडेंस अपने आप आ जाएगा। अगर आपको ये तरीका लगता है ठीक कि सर प्रश्न उत्तर साथ में लेके चले तो इस वीडियो के बाद जरूर बताना। अगर आपको ये लगता नहीं सर पहले कंटेंट कंटेंट करा दो, तो मैं कंटेंट कंटेंट भी करा दूंगा। जैसा आपको उचित लगे हम उसी का चर्चा कर लेंगे, तो भी उसी वैसे ही बना लेंगे। अगर आप कहते हो कि सर प्रश्नोत्तर साथ में लेके चलने हैं तो प्रश्नोत्तर साथ में लेके चल देंगे। आप कहोगे नहीं सर पहले कंटेंट करा दीजिएगा अच्छे से, तो कंटेंट करा देंगे। एक बात को ना भूले, हर रोज शाम को मिलूंगा मैं नौ बजे ठीक TGT PGT हिंदी की जो तैयारी कर रहे हैं या जो नेट की तैयारी कर रहे हैं उन प्रश्नों पर चर्चा होगी। तो आप लाइव सेशन रखा जाएगा, उसमें केवल प्रश्नोत्तर पर चर्चा हुआ करेगी। नौ बजे उसको लेना ना भूले, डेली लाइव रहूंगा मैं। तो देखिएगा भाई, इनमें से जैन कवि नहीं है, भी कौन सा कवि जैन नहीं है? हमने जैनियों पर कर ली चर्चा। तो भी देखिएगा धनपाल जी जैन है, जो इंदु जैन है, स्वयंभू जैन है, विद्यापति जैन कवि नहीं है। ऑप्शन हो जाएगा सी, क्योंकि विद्यापति या शैव ज्यादा माने जाते हैं, बांग्ला जो विद्वान है वो इनको वैष्णव मानते हैं, जो सहजिया संप्रदाय है भाई। अब आते हैं आदिकाल में चरित काव्य सर्वाधिक किस साहित्य में रचे गए? तो भी आदिकाल में जो साहित्य रचा गया है, जैन साहित्य रचा गया है, सिद्ध साहित्य रचा गया है, नाथ साहित्य रचा गया है, रासो काव्य लिखे गए हैं। लेकिन सबसे ज्यादा जो साहित्य लिखा गया है आदिकाल में वो कौन सा रचा गया है? तो भी जैन साहित्य सबसे ज्यादा रचा गया है। इस चीज का भी हमें ध्यान रखना है। अब बढ़ते भी अगले क्वेश्चन की तरफ, तो भी ऑप्शन हो जाएगा ए इसका ठीक। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, जैन साहित्य में राम कथा किस नाम से स्वयंभू ने लिखी? भाई स्वयंभू ने, जैन जो कवि थे स्वयंभू, उन्होंने अपभ्रंश में राम कथा लिखी थी। क्या वो पौमचरियु थी, या वो रामचंद्रिका थी, या वो रामचरित था, या महापुराण था? महापुराण किसकी रचना है? पुष्पदंत की। रामचंद्रिका किसकी है? केशवदास की। लेकिन अगर बात आती है कि भी स्वयंभू की अपभ्रंश की रामायण या राम काव्य है पौमचरियु, पौम प्रभु रामचरियु का चरित्र, तो बेटा ए ऑप्शन बिल्कुल ठीक हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, यहां से थोड़ा कॉन्फिडेंस आ जाएगा आप लोगों को कि जी प्रश्न भी हमारे लगभग ठीक है, रिवीजन का मेरे हिसाब से अच्छा तरीका और आप बता दें। हाँ भाई, अब थोड़ा और छोटा कर लेते हैं। इसके बाद देखिएगा भाई अगला जो है, अपभ्रंश का वाल्मीकि किस कवि को कहा जाता है? अब वाल्मीकि जी ने क्या लिखा था? वाल्मीकि जी ने रामायण लिखी थी। तो अपभ्रंश में राम संबंधी अर्थात रामायण किसने लिखी? वो कवि है स्वयंभू। और रचना का नाम क्या है?
पौमचरियु। तो भी यहाँ आ जाएगा अपभ्रंश का वाल्मीकि किसे कहा जाता है? ज्यादातर विद्वानों ने ऑप्शन हो जाएगा सी स्वयंभू। हेमचंद्र ने क्या लिखा था? शब्दानुशासन। तो ये पाणिनि है प्राकृत के। अब्दुल रहमान भी पहले मुस्लिम कवि हैं। पुष्पदंत की अगर बात आती है तो ये अपभ्रंश के वेद व्यास या भवभूति के नाम से जाने जाते हैं। इस तरह से तैयारी करेंगे। सिद्ध हेमचंद शब्दानुशासन के रचनाकार कौन है? शब्दानुशासन है, कुल मिला के इस ग्रंथ का नाम है शब्दानुशासन। हेमचंद्र जी ने अपने नाम के ऊपर हेमचंद्र रख दिया। सिद्ध ये वंश में रहे, उनके आश्रय में रहे, तो भी शब्दानुशासन व्याकरण संबंधी ग्रंथ है, रचनाकार हैं हेमचंद्र जी। हेमचंद्र दिया नहीं जाता, खाली शब्दानुशासन पूछा जाता है एग्जाम में, इस चीज का ध्यान रखना है। खाली वहां पर हेमचंद्र नहीं मिलेगा भाई, खाली सिद्ध हेमचंद्र ना आके शब्दानुशासन मिलेगा। अब है नौवां प्रश्न है, तिरसठ शलाका महापुरुषों के जीवनी का वर्णन। तो शलाका जो होता है, शलाका अगर आपके पेपर में आ जाता है तो शलाका का मतलब होता है महान। जैसे अगर आपसे कोई पूछता है कि भी छायावाद के शलाका पुरुष कौन है, शलाका में आधा आएगा विषय। छायावाद के अगर शलाका पुरुष पूछते हैं तो निराला जी हैं, अगर प्रगतिवाद के शलाका पुरुष पूछे जाते हैं तो नागार्जुन हैं। इसी तरह से तरेस जो शलाका, इसका मतलब होता है महान, तो तिरसठ जो महान या महापुरुष थे उनका जीवन गाथा कौन सा? तो महापुराण। महापुराण यहाँ निकाले, महापुराण से हम क्या कर लेंगे? महापुरुष। तो महापुराण से महापुरुष कर लेंगे। महापुरुषों का वर्णन किस में है? महापुराण में। और रचनाकार कौन है इसके? रचनाकार हैं भाई इसके पुष्पदंत, जिसमें चौबीस तो तीर्थंकर हैं जैन धर्म के, और भी उसके बाद किसका वर्णन है? पांडवों का, और और जो महान पुरुष हुए हैं। अब देखिएगा ये जो सर्वाकाचार है, या वर्तनी थोड़ी सी गलत है, सर्वा का ये बिंदु नहीं आएगा अभी। सर्वाकाचार जो रचना है इसके रचनाकार कौन है? ये भी कई विद्वान इसको हिंदी की पहली रचना ही मानते हैं और देवसेन को हिंदी का पहला रचनाकार भी मानते हैं। तो सर्वाकाचार देवसेन की रचना है जिसकी रचना 933 में हुई थी। और अगला क्वेश्चन है भी, सर्वाकाचार का जो समय है, रचना समय, वो 933 है भाई। आगे बढ़ते हैं भाई, अयोध्या के राजा भरत और तक्षशिला के राजा बाहुबली को लेकर किस जैन कवि ने चरित लिखे? तो भी ये बताइएगा, अयोध्या के राजा भरत और तक्षशिला के राजा बाहुबली को लेकर, तक्षशिला काफी विद्या का केंद्र रहा है, अगर आपको याद हो विश्वविद्यालय था, तो इसको लेकर किसने ग्रंथ लिखे? तो भाई ये उत्तर हो जाएगा इसका शालिभद्र सूरी ने लिखे थे भाई, ये शालिभद्र सूरी ने, सी ऑप्शन हो जाएगा इसका। आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चे, शब्दानुशासन के लेखक कौन है? तो हेमचंद्र। तो भी यहाँ और, और है क्वेश्चन, पुष्पदंत की शताब्दी के कवि हैं, आईएमपी डाल लीजिएगा, पूछा जाता है जिसको शिव सिंह सेंगर हिंदी के पहले कवि मानते हैं, तो पुष्पदंत 10वीं शताब्दी के कवि हैं और इनकी भाषा को हिंदी की या भाषा की जड़ नाम घोषित किया था। किसने किया था भाई? तो ये थे आपके क्वेश्चन। अगली वीडियो में मैं एक आदिकाल के इस क्रम को आगे बढ़ाएंगे, तो उसके बाद सिद्ध साहित्य, नाथ साहित्य, इस क्रम को आगे बढ़ाते चलेंगे। अगर प्यारे बच्चों आपको वीडियो अच्छी लगती है, कंटेंट अच्छा लगता है, पढ़ाने का तरीका ठीक लगता है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत, मुस्कुराते रहिएगा जी।